अस्पतालों की दरो दीवारे, सुविधाए, परिसर, सब बताने के लिए काफी होते हैं कि वहाँ पर मिलने वाला इलाज आपको या आपके परिजनों को स्वस्त कर देगा या और भी जादा बीमार बना देगा बड़े-बड़े मेडिकल कॉलेज भी हर जगा इसलिए होते हैं जिससे मरीज को किसी भी प्रकार की बीमारी का उचित, शीख्र और हर संभव इलाज मिल सके इलाज के नाम पर बने अस्पतालों में वो तमाम तरह किस सारे उपकरणों, कमरों और टॉयलेट के सभी इंतिजामात इसलिए की जाते हैं जिससे मरीजों को किसी भी प्रकार की कोई असुविधा ना हो, ना ही बीमार को और ना ही उसके साथ आयतीमारदारों को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत हो लेकिन बांदा का ये मेडिकल कॉलेज कुछ और ही कह रहा है देखने में लग रहा होगा कि यहां कितने भी मरीज आएं सबकों की बिमारी के इलाज की सुविधा मिलेगी लेकिन अंदर के हालात आपको हैरान कर देगी अस्पताल के अंदर बेंच पर सोते हुए यावारा कुट्ते अस्पताल की सारी हकीकत बयान करते हैं ये तस्फीर एक बांगी भर है बांदा का ये मेडिकल कॉलेज पियेम मोदी के स्वच भारत अभ्यान वाली मुहिम का मखौन उड़ा रहा है नजर जमाईए और नजारा देखिए यही नहीं जहां एक तरफ पूरा देश कोविट की मार छेल रहा है वहीं इस मेडिकल कॉलेज ने भी कोविट बार्ट बनाया है लेकिन अस्पताल की सारी तस्वीरे देख कर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यहां का कोविट बार्ट खुद बिमार है जहां एक तरफ सरकार स्वास्त सेवाओं पर पानी की तरह पैसा बहाती है लेकिन अतिकारियों के रवये के चलते अस्पतालों का यह हाल है अब सवाल उटता है किस बढ़ाली के लिए जिम्मेदार कौन है के लिए मेंगा बार्ट खुद अवादाँ मेंगा ड्रह पानी के लिए गया है बार्ट प्रख बार्ट इंड़ सेवाद़ सेवादीर टार्ट रुद अपार्ट टुद रखे लिए बड़ादाराव जिए लिए है